नमस्कार। कोरोना वायरस जहां धीरे-धीरे पूरे भारत में अपने पैर पसार रहा है, वहीं गोवा जैसा राज्य इस वायरस से पूरी तरह उबर आया और अब आधिकारिक रूप से कोरोना मुक्त हो चुका है। राज्य के सातों मरीज पूरी तरह ठीक होकर अस्पताल से डिस्चार्ज हो चुके हैं। यहां 3 अप्रैल के बाद से कोरोना का कोई भी नया मामला सामने नहीं आया है। यह उपलब्धि इसलिए भी बड़ी है क्योंकि राज्य में विदेशी टूरिस्ट का फुटफॉल बहुत ज्यादा रहता है। पड़ोसी राज्य महाराष्ट्र कोरोना से देश में सबसे ज्यादा प्रभावित है। आखिर गोवा में यह कैसे संभव हुआ, कैसे उन्होंने मरीजों के आंकड़े को बढ़ने नहीं दिया, इन्हीं सब बातों को लेकर जब हमारे चैनल mplive ने एनालिसिस किया तो गोवा के स्वास्थ्य मंत्री विश्वजीत राणे का महत्वपूर्ण बयान सामने आया। अब हम आपको बताते हैं कि राणे के अनुसार वो क्या छह महत्वपूर्ण कदम थे जो गोवा सरकार ने उठाए और जिसका परिणाम अविश्वसनीय तो है ही, साथ में पूरे देश के लिए रोल मॉडल भी है। पहला कदम, स्वास्थ्य मंत्री विश्वजीत राणे ने बताया, जब देश में कोरोना के अलग-अलग राज्यों में एक दो मामले मिलना शुरू हुए थे तभी वो लोग अलर्ट हो गए थे। कर्नाटक, महाराष्ट्र और केरल में कोरोना के केस मिलते ही उन्होंने अपने बॉर्डर्स को सील कर दिया था। दूसरा कदम, आम लोगों और डॉक्टरों के बीच संपर्क को गोवा ने कम करना शुरू कर दिया था, क्योंकि गोवा सबसे पहले अपने फ्रंट लाइनर वॉरियर्स डॉक्टर्स को सुरक्षित रखना चाहता था। इसके लिए गोवा ने ओपीडी बंद कर दी और सिर्फ इमरजेंसी चिकित्सा सेवा जारी रखी। तीसरा कदम, राणे ने बताया कि गोवा ने टेक्नोलॉजी की भरपूर मदद ली। गोवा देश का पहला ऐसा राज्य था जिसने व्हाट्सएप पर चैट बाट की शुरुआत की। चैट बाट में 7-8 सवालों के जवाब देकर कोई भी व्यक्ति घर बैठे ये एसेस कर सकता था कि उसमें कोरोना के सिम्टम्स हैं कि नहीं है। इसके अलावा कॉल डॉक सेवा शुरू की, जहां कोई समस्या महसूस होने पर कॉल के जरिए चिकित्सकीय परामर्श या मेडिकल हेल्प ली जा सकती थी। चौथा कदम, गोवा देश का पहला ऐसा राज्य था जिसने बाहर निकलने पर मास्क पहनना जरूरी कर दिया। गोवा देश का पहला ऐसा भी राज्य था जिसने कोरोना के इलाज के लिए अलग कोविड हॉस्पिटल बनाने का प्रस्ताव रखा। गोवा ने टेस्टिंग को बढ़ाया। इसके लिए गोवा ने आईसीएमआर का पूरा सपोर्ट लिया। उन्होंने टेस्टिंग किट्स खरीदी और कई जगह पीसीआर, आरटीपीसीआर टेस्टिंग की शुरुआत करी। पांचवा कदम, गोवा अच्छी स्थिति में है, फिर भी उनका फोकस डॉक्टर और हेल्थ वर्कर्स की ट्रेनिंग पर है। गोवा ने 200 वेंटिलेटर्स का ऑर्डर दिया है, मगर उनके प्रशासन का यह मानना है कि इन वेंटिलेटर्स को हैंडल करने के लिए उनके पास ट्रेंड मेडिकल स्टाफ होना जरूरी है। इसी कारण वहां पे नर्सों को ऑनलाइन ट्रेनिंग भी दी जा रही है। छठा कदम, गोवा में देसी और विदेशी टूरिस्ट का फुटफॉल बहुत ज्यादा रहता है। ऐसे में कोरोना की शुरुआत पर गोवा इस चुनौती से कैसे निपटा? जब यह सवाल स्वास्थ्य मंत्री विश्वजीत राणे से किया गया तो उनका जवाब था कि भारत में कोरोना की शुरुआत होने पर अलग-अलग देशों की सरकारों ने अपने नागरिकों को बुलाने के लिए चार्टर फ्लाइट्स भेजी। गोवा ने ऐसे मामलों में ज्यादातर लोगों की रैंडम टेस्टिंग करी और इनमें से किसी में भी कोरोना के कोई लक्षण नहीं थे। ज्यादातर लोग गोवा में पिछले एक दो महीने से रह रहे थे। इसके अलावा जो थोड़े बहुत टूरिस्ट वहां बचे भी थे उन्हें वहीं के वहीं क्वारंटाइन कर दिया गया। फिलहाल गोवा में विदेशी टूरिस्ट की संख्या ना के बराबर है। राणे ने कहा, असली चुनौती तो अब शुरू होती है, क्योंकि गोवा अब रैंडम टेस्टिंग शुरू करने जा रहा है और Lockdown का 3 मई तक कड़ाई से अनुपालन भी करवाएगा। उनका यह भी मानना है कि चाहे गोवा ग्रीन जोन हो, रेड जोन हो या ऑरेंज जोन हो, इसका बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। वो जो काम कर रहे थे वो जारी रहेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने आपको बताया कि किस तरह गोवा Corona Free हो चुका है, किस तरीके से गोवा ने कोरोना की लड़ाई जीत ली है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।